सो क्या आप अपने मोबाइल फ़ोन का कीबोर्ड का लैंग्वेज को चेंज करना चाहते हैं? क्या आप जानना चाहते हैं कि अपने मोबाइल फ़ोन का कीबोर्ड का लैंग्वेज कैसे नॉर्मली कीबोर्ड कुछ इस टाइप से होगा जो यहाँ पे इंग्लिश है, ठीक है। अदरवाइज गाइस आप इसको हिंदी में करना चाहते हैं, कन्वर्ट करना चाहते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस टाइप से जो आपका हिंदी में रहता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं आपको लाइव प्रूफ करके दिखा रहा हूँ। अगर आप इस टाइप से करना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सो अगर अपने मोबाइल फ़ोन का कीबोर्ड को हिंदी या फिर हिंदी से इंग्लिश करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आपका सेटिंग ओपन करना है। आपका जो फ़ोन का सेटिंग रहता है इसको ओपन करना है। किसी भी ऐप को डाउनलोड नहीं करना है, किसी भी थर्ड पार्टी के एप्लीकेशन से नहीं करेंगे। आपको सिंपल सा सेटिंग ओपन कर लेना है। सेटिंग ओपन करने के बाद गाइस आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है। हालांकि आपके फ़ोन में सर्च आइकन दिया गया तो ठीक है, अगर आपके फ़ोन में नहीं दिया तो आप एडिशनल सेटिंग ढूंढ लीजिए, आपको नीचे ऊपर कहीं नहीं मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको एडिशनल सेटिंग ढूंढ के आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर देखते हैं एडिशनल सेटिंग आपको मिल चुकी है।
सो
एडिशनल सेटिंग को ढूंढ के आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। अगर आपको नहीं मिलता तो आप सर्च भी कर सकते हैं अपने फ़ोन में, ठीक है। हमको मिल चुका है हालांकि, तो यहाँ मैं क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पे जैसे आप क्लिक करते हैं आपको यहाँ पर कीबोर्ड एंड इनपुट का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं कीबोर्ड का ऑप्शन, हालांकि आपको कीबोर्ड ही लिखा रहेगा तो आप इजीली कीबोर्ड पे क्लिक कर सकते हैं, या फिर इनपुट लिखा रहेगा तो आप जो भी यहाँ पे लिखा है उस पर आप क्लिक कर लेना है। उसके बाद जैसे आप क्लिक करते हैं आपको यहाँ पर देख सकते हैं आपको जी बोर्ड एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। हर फोन में ये मिलता है, आपका कोई फ़ोन हो आपको उससे कोई मतलब नहीं है। तो सिंपल से आपको जी बोर्ड पर क्लिक करना है। यहाँ पे जी बोर्ड पे क्लिक करने के बाद गाइस आपको यहाँ पर लॉन्ग पेज पे चले जाना है। यहाँ पे ऊपर में ही लॉन्ग पेज का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो गाइस इजीली आपको लॉन्ग पेज के ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे आप लॉन्ग पेज के ऊपर क्लिक करते हैं आपको एड, यहाँ पे एड कीबोर्ड का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। नीचे में सिंपल सा एड कीबोर्ड के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप एड कीबोर्ड के ऊपर क्लिक करते हो भाई लोग, यहाँ पे हर एक लैंग्वेज आपको मिल जाएगा। पूरा दुनिया दुनिया में जितना भी लैंग्वेज है ना, सारे लैंग्वेज यहाँ पे मिल जाएंगे। पूरा अर्थ में जितना भी यहाँ पे भाषा चलता है सारे यहाँ पे मिल जाएंगे। तो सिंपल सा गाइस आपको इंग्लिश ढूंढ लेना है, हिंदी सॉरी गाइस हिंदी आपको ढूंढ लेना है। देन हिंदी पे क्लिक करके आपको यहाँ पे डन कर लेना है इसको आपको, ठीक है। डन जैसे करते हैं आपका हिंदी इंग्लिश दोनों यहाँ पे सेलेक्ट हो चुका है। देख सकते हैं यहाँ पे हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों भी है। तो आपको कैसे करना है, आपको चलिए मैं कीबोर्ड ओपन करके दिखा देता हूँ। मैं जैसे कीबोर्ड ओपन करता हूँ गाइस यहाँ पे देख सकते हैं अभी इंग्लिश है, तो इसको हिंदी करने के लिए आपको यहाँ पर इंग्लिश का जो ऑप्शन दिख रहा है इसको आपको लॉन्ग प्रेस करे रखना है, बीच में नीचे की ओर जो दिख रहा है इसको आपको दबाए रखना है। जैसे आप दबाते हैं आपको यहाँ पर खुल जाएगा हिंदी और इंग्लिश। तो आप हिंदी क्लिक कीजिए और आपका यहाँ पे हिंदी हो जाएगा। कुछ स्टेप से गाइस अपना हिंदी कर सकते हैं। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मैंने आपको बताया कि किस तरह से अपने कीबोर्ड का लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं, हिंदी से इंग्लिश कर सकते हैं, इंग्लिश से हिंदी कर सकते हैं, और गाइस इसी टाइप से अपना हिंदी भी कर सकते हैं कभी भी जब आपका इच्छा हो तब। नॉर्मली गाइस आपका कीबोर्ड कुछ इस टाइप से देखने को मिलता है। अगर आप अपना कीबोर्ड पर फोटो लगाना चाहते हैं अपना या फिर किसी एक्टर का फोटो लगाना चाहते हैं तो आपको एक वीडियो शो कर रहा है ऊपर में, इस वीडियो पर क्लिक करके देखिए, आपको बताया हूँ किस तरह से यहाँ पे फोटो लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आप क्लिक।